नमस्कार दोस्तों मैं महेचपान डे प्लॉस्टटेक दा वर्ड आफ प्लास्टिक्स में आपका स्वागत करता हूं जैसा कि दोस्तों आप आज देख पा रहे हैं यहापके सामने है मैनिफॉल्ड क्या होता है इसको पूरा यहाँ डीटेल में समझाया जाता है distribution कैसे होता है यह पूरा आपको यहां पर एक एक solenoid बाल लगा के यहां पर दिखाया जाता है जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं यह injection solenoid valve है सक बाइक solenoid valve है इसके बाद में यह charging valve है यहां एक एक चीज आपको सिखाया जाता है कि मैनी फोल्ड में कैसे कहां पर कौन से वाल लगाये जाते हैं कि किस वाल का क्या function है इसका वाइरिंग कैसे किया जाता है इसके नंबर को code को कैसे पहचाना जाता जैसा कि आप अभी देख पा रहे हैं injection valve जो है मारा solenoid इसमें 24 DC करेंट आता है action का लगा हुआ है अब इसको हम कैसे पाइनल में इसका वाइरिंग करेंगे कि कि एल्गोरिदम के थुरू यह हमारा वर्क करेगा solenoid वाल यह सब पूरा यहां तिखाया जाता है जैसा कि आप देख पा रहे हैं यह आपके सामने pressureswitch प्रेसर का क्या काम होता है यह सब चीजें यहां पर पूरा डीटेल में बताया जाता यह जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहां पर रेगेया जाता कई से चेक वाहल हाईाइल को क्यों कैसे रोस्ट करता है इसके वाद में इसका और क्या वाल क्या रिवा को उल्सका हिए पस प्रकॉर्णलड में प्रीक करें वाल कैसे हुटा एक पर यहां पर मैनली दीए जाता अगर आपको बायकप्रेसर से इसी मसीन पे हमको आटोमाइटीक करना है तो अगर आप भी इसी तसी तरीके का नाले लेना चाहते हैं तो आप इस ट्रेणिंगabei में जुड़ सकते हैं जो कि हमारा ट्रेनिंग प्रोग्राम आनलाइन और आफ लाइन दोनों अवलेबल है तो अगर आपके पास टाइम है आप यहां अहमदावात कड़ी आ सकते हैं तो आप हमारे कांटेक्ट नमबर पर जो कि डिस्प्ले पर चल ला है संपर कर सकते हैं अगर आपके पास आने का काईम नहीं है आप नहीं पर जौब कर रहे यह आप कहीं कुछ और कर रहें सीकने की इच्छा रखते हैं या अगर इंडिस्ट्री आनर हैं तो अगर सीकना चाहते हैं तो आप हमारा आउन लाइन प्लास को जोइन कर सकते हैं जो कि हमारे application Plastro Tech पे अबलेवल है यहां पे एक एक चीज हम लोग पूरा detail में समझाए है कि मैनी फोल्ड को कैसे पूरा यहां वाल लगाया जाता है वो आयल का moment कैसे होता है कि हमारा जो system pressure है यह system pressure कितना PSI तक इस पे pressure लेना चाहिए इसके बाद में इसको loop कैसे लगाया जाता है कैसे heat exchanger में जाता है इन चीजों को आप यहां पूरा detail में सीखेंगे अगर सीखना चाहते हैं वाके में और injection field में कुछ अपना नाम कमाना चाहते हैं कुछ करके तो आप service training program को join करिए join करके आप अपने knowledge को boost करिए यहां पे आप देख पा रहे हैं जिसे घर में हम लोग के जंसन बॉक्स लगा होता है यहां पर ऐसे एक MPR का जंसन बॉक्स लगा है यहां पर कैसे आप देख पा रहे हैं यह heater के wires हैं यह हमारे थेस हो गए हैं यह neutral हो गया यह जोड़ा जाता है कैसे नौजल के हिटर जोड़े जाते हैं कैसे हमारा thermo couple का wiring किया जाता है thermo couple कैसे sense करके कि फिर इसके बाद में कैसे मदर बोर्ड को हाँ PLC में send किया जाता है कितना MPR electricity utilize हो रहा है यहां पर पूरा एक एक चीज़ सिखाया जाता है अगर आप भी सीखना चाहते हैं तो आप हमारे training program को join करें मैं आसा करता हूँ आप सीखेंगे आप सीखेंगे अपने knowledge को boost करेंगे और आप हमसे contact करेंगे और contact करके आप training program में समलित होंगे पूरी वीडियो देखने के लिए thank you so much